असलाम अलेकुम वेलकम टो पाक जोब पॉर्टल माइनम इस रहान अली सितिकी विवर्ज मैं आज आपके लिए लेकर आयो इसलामाबाद इलेक्टिक सप्लाई कंपनी जोब्स 222 तो दोस्तों इलेक्टिक सप्लाई कंपनी इसलामाबाद में जोब आ चुकी हैं वीडियो आपके लिए लेक्टिक सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक इन शेयर लाजमी करें हमारा चैनल नू है तो मेर्मानी करके इसे सपोर्ट करें बेला इकन को लाजमी प्रेस करें ताके डेली न्यू जोब की अपडेट आपको मिलती रहें तो दोस्तों ये जोब्स जो है इसकी लार्स डेट है 14 अक्तुबर 2022 इनकी ये ओफिशिल वेबचाइट है चेक कर लेते हैं कि एट्रोटाइजमेंट पहले मैं आपको बता देता हूं कि क्या क्रेटेरिया एट्रोटाइजमेंट का दोस्तों ये एट्रोटाइजमेंट है इसके इसके अंदर जो है नंबर थृर्षर जो है वोपिन आप्लाइग कर सकती हैं पंजाब मीनियोर्टी से एक इपलाइग कर सकता हैं उसके अलाव़ सिंध अर्बं से उपिन पांच है और सिन अर्बन की वॉमें एक अप्लाइ कर सकती है बलोचिस्तान आपन अपने मेरिट 6 है गिल्किल्द बजिश्तान जो है वह वह ऊपन मेरिट एक है फॉर्मर फाटा ऑपने मेरिट 2 है अजाज जम्मो कश्मीर 2 है इसकी उमर की हदे 21 से 53 साल नमबर दो पर विकिंसी की बात कर लेते हैं Assistant Director, Customer Service, Revenue Officer की इसके लिए जो डिग्री होनी चाहिए वो MBA, M.C. Computer Science, M.C.M.A. Static Mathematic Economics with minimum two second division in the academic career तो दोस्तों इसके अंदर जो विकिंसी की तादाद है उपर जो विकिंसी की तादाद थी एंजीनियर, Assistant Engineer, Junior Engineer की जो गिंसी की तादाद थी और 48 तादाद है और इसमें जो तादाद है वो 15 हैं देख लेते हैं किस पूरे पाकिस्तान से कहां से कितने लोग अप्लाई कर सकते हैं पूरे पंजाब से पाकिस्तान से एक अप्लाई कर सकते हैं पंजाब वोमिन से एक अप्लाई कर सकते हैं, सिंधुरूलर ऑपिन मेरिट एक अप्लाई कर सकते हैं, सिंधुरूलर ऑपिन मेरिट एक अप्लाई कर सकते हैं, बलुचिस्तान से एक अप्लाई कर सकते हैं, केपिके से ओपिन मेरिट एक अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्मल फा application का print में आपको अपने description में दे दूँगा advertisement का print website का print में आपको अपने description में दे दूगा जहां से आप भास आनी जाकर apply कर सकते हैं और इसमें apply करने के लिए career testing service career testing service पाकिस्तान सिंद टेस्टिंग सर्विस हैं जो के disabled हैं male है woman हैं सब apply कर सकते हैं इसके अंदर apply करने की जो test की fee से वो 70 रुपे हैं आपने 70 रुपे का चलान या 70 रुपे आपने जो है जमा करवाने होंगे उसके बाद बाद में आपने 35 रुपे और रुपेडी apply के लिखिया last date 14 October 2022 syllabus के हवाले से भी यह बता रहे हैं क्या syllabus किया है सबसे पहले अट्रोटाइजमिंट हमने देख लिए अब हम देखेंगे application form कैसा है इसका और इसको किस तरह फिल करना है तो दोस्तों यह इसका application form खुल गिया इसमें लिखावाइ इसमें इसके लिखें लिखेंगे और फाल्स इंफर्मेशन में भी रिजर्ट कैंसलेशन यानि कि अगर आप गलत इंफर्मेशन डालेंगे तो आपका रिजर्ट कैंसल हो जाएगा इसकी 14 October 2022 से प्लीज प्रेंट आउट अउनलाइन फिल्ट अप्लिकेशन फॉर्म अनलाइन फिल करेंगे दोस्तों यह ओनलाइन फिल्ट करेंगे यह देख सकते हैं आप यहां पे किलिक करके पोस्स चिलेक्ट कर लें उसके बाद आप जहां से वह सेलेक्ट कर लें सेलेक्ट करने के बाद आपने पासपर्ट साइस तस्विर सेलेक्ट करनी एपना नाम पूरा मुकमल नाम लिखना है फादर नेम लिखना है cnac number confirm cnac number date of birth जो के आपके cnac number पर होनी चाहिए email address current mobile number आपने देना है confirm mobile number postal address house number street number town पहसील city यह ते तमाम तर आपने फिल करना है जेंडल फिल करना है, मेरिटल स्टेटस यह पूरी एप्लिकेशन बाइज लिए आप फिल कर लेंगे, फिल करने के बाद academic qualification के हवाले से आप यहां पर फिल करेंगे, उसके बाद अगर आप government servant है तो वो फिल करेंगे, उसके बाद आप ने जो हे वो iHeavis पे किलिक करना है, किलिक करने के बाद आप जैसे ही submit करेंगे तो आपकी application submit हो जाएगी, submit होने के बाद जो है आपके पास पूरी मुकमल application fill होने के बाद आपके बास आजाएगी, कि बाद आपने उसका print निकलवा लेना है, तो दोस्तों जैसे ही आप application form को fill करके print निकाल लेंगे तो इसमें साफ वाजी लिखा है प्लीज प्रिंट आउन दाओ ओनलाइन फिल application form and send to ctsp head office address यह है through courier otherwise your application will be rejected यानि कि online apply करने के बाद आपने वो application निकाल कर head office के address पर भेजनी है by the courier उसके बाद आपकी application accept होगी otherwise आपकी application reject हो जाएगी TNIC की एक copy और passport size photograph आपने दो बेजनी है उसके साथ आपने photocopy application form की लगानी है और बेजनी है ctsp sttp sts throw तो दोस्तों यह देख सकते हैं आप लिखावा है send courier on the address mention on application form in 15 days पंदरा दिन के अंदर इसका address जो है application form जैसी आप download करेंगे उसमें होगा ठीक है तो यह थी application की मालूमात अब चलते हैं हम syllabus की तरफ syllabus पर click कर दिया हमने तो दोस्तो syllabus अभी इसमें update नहीं किया last date गुजरने के बाद यह syllabus बताएंगे किया syllabus होगा ठीक है आप जो है वो हमारी चैनल के साथ connect रहे हैं और इस page के साथ भी connect रहे हैं apply करने के बाद ताकि आपको new updates मिलती रहे तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो अमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like and share लाजमी करें चैनल को support और subscribe करें मिलते हैं एगली वीडियो में एक नई जॉब के साथ पर तक के लिए अलाफ